नमस्कार आप देख रहे हैं प्रताबगा ब्लोक्स ओफिसल हमें रामकलास जादो आप देख सकते हैं जो भैंस देख रहे हैं ये भैंस जो है हलका लाल डिस्चार्ज दे रही है क्या कारण से दे रही है और ऐसा अगर डिस्चार्ज कर रहे हैं थमें क्या देना चाहिए और यह भी लगभग नौ महिने की गर्वती भी है और जो इनके मालिक हैं किसान उन्होंने डॉक्टर को भी बुलाया डॉक्टर ने क्या जबाब दिया है डॉक्टर ने इसे क्या चीज़े खिलाने की सलाह दी जिससे की ए जो है ठीक हो जाए ऐसा अगर डिस्चार्ज कर रहित क् क्टर वेडियो और लाइक सरूर करें और चिंडू को सबस्क्राइब करें तो स्यसवेले किसान वहीं। हम बात करना चाहूंगा अगर इस तरह का आपकी पसूल себя कर रही हैं तो उसके दो कारण हो सकते हैं पहला कारण वह हो सकता है कि आपके पसू के बच्चे-दानिव इंफेक्षन हो तब जो है लाल पीला निला ऐसा रिस्चार्ज कर सकती है लेकिन इस भैस के बच्चिदान इंफिक्षन भी नहीं है एक गर्वती है तब एक क्या कारण हो सकता है तो इस वर जब हम किसान हमारे पास कई बार मैसेज दिए इसको वीडियो भेजे और हम से बार भी की हैं हमरे पास कवल भी किए हमने उन्हें जानकारे ले तो हम ने यहीं पूछा कि इससे क्या हुआ है तो किसान के कहना यहीं था कि सर जी इसको जो हमने कल सुबह से जो है यह हल्का लाल और इस तरह का डिस चारज दे रही है तब इसे क्या दिक्कत समस्या हो सकती है तो हमने उनसे यही कहा कि क्या इसे पहले चोट लगी थी एक दिन दो दिन पहले या किसी वज़ा से गिर गई हो या कुछ दिक्कत हुआ तो इसे किसी तरह से तब किसान ने बोला कि हाँ दो दिन पहले एक भैस थी इसके मतलब बैठी थी तो किसी कारज चुट गई होगी तो इसके उपर से चढ़कर चली गई भैस तो जो भैस के खुर होते हैं आप जानते कितने खतरनाक होते हैं अगर पैर पर पढ़ जाता है खुर तो पैर चिपक जाता है चिम्टा हो जाता है तो उसका जो है कि उपर उसके खुर पढ़ गया भैस के पेट पे जो भैस के पेट में खुर पढ़ गया है तब क्या है कि इसके जो है दिक्कत हो गया जो बच्चा अंदर रहता है तो इसके लिए हमें जो खाव ध्यान रखना है जब हमारी पशू घर्वति हो तो अन पशू सों सहे सुरक्षित रखना चाहिए कि एक पशू दूसरे पशू को टेच ना कर सके छूना सके लड़ न सके मार न सके यह में खाव ध्यान रखना है अगर हम इस तरह ध्यान नहीं देते तो इस तरह दिक्कत समस्था देखने को मिलेगी फिर हमने किसान को यही सलाह दिया कि आप जो है सबसे पहले जो है अपने नजदे की पसू डॉक्तर को एक बार दिखा दिए देखी जो रेयर केस हो जाता है तो ऐसे क्या हमें अपने नजदे की पसू डॉक्तर को दिखा देना चाहिए तो उन्होंने कहा कि सर जी हमने नजदे की पसुई जॉक्टर को बुलाये थे और वो देखे भी और उनका यही कहना था कि इस भैस का जो है बच्चे दानी का मुह अब खुल गया है अब देखिए पेट में अगर बच्चा है किसी कारण से ज़्यादा चोड़ लग जाती है तो उसका जो बच्चा होता है अंदर से उसका जो बच्चे दानी के मुह होता है वो खुल जाता है डॉक्टर ने कहा और ऐसे उनसे कहा गया कि इसे कुछ दवा दीजिए तो उसमें हम कुई दवा इंजेक्शन नहीं दे सकते अब बच्चा फेंक ही देगी मलब बच्चा फेंक देगी तो देखिए जब खून टाइप आने लगा है न तो इससे का अनुमान लग जाता है कि इसका जो है बच्चे दानिक मुख खूल गया है लेकिन एक सलाह दिया डॉक्टर ने कि इसे जो है आप घी पिला दीजिए इस गाय को उन्होंने लगभग डेड़ सो से लेकर दो सो गराम घी मलब सारी रिक्षमता का अनुसार घी दिया जाता है डेड़ सो गराम से लेकर दो सो गराम घी दिये हैं और डेड़ सो से लेकर दो सो गराम घी दे दिये हैं तो घी क्या करता है जैसे कि बच्चा फेकने के कई कारण वे सामने आते हैं घी के महत तो हम आपको बताऊंगा और इस भैंस को क्या हुआ क्या घी देने से फायदा हुआ है यह भी बताऊंगा तो देखे जब बच्चा फेकती हैं तो कई कारण सामने अधिक गर्मी कारण भी इस तरह का समस्य दिक कर देखने को मिल सकता है या जो है ऐसा भी देखने को मिला है कि जैसे देखा जाता है कि अधिक गर्मी पड़ रही है, तो ऐसा देखने को मिल ही जाएगा, अगर उसके बाद ये भी देखने को मिला है, कि जैसे आपकी पसु कोई गरम चीज खा लिया है, तो भी ऐसा हो सकता है, जैसे कोई चराई पर हमारी पसु जा रही है, और गरम घास है, और खा रही है, खा लिया, उस समय भी ऐसी दिकत समस्था हो सकती है, हमें जो है, अगर हमारी पसु गर्वती है, नौवा महिना लग चुका है भैंसे, तो उसे हमें गरम खुराग भी नहीं देना चाहिए, खली नहीं देना चाहिए सरसों की, सरसों खरे कर अब ज्यादा देते हैं, तो भी दिकत हो सकती है, इसके लिए, जब नौ महिने लग चुका है, अब अगले महिने बच्चा करेगी, दस महिने को बाद, तो ग्या है कि, हमें इसे गरमी से बचाना है, और दोनों टाइम असनान जरूर कराईए, घरमी के सिजन में, जो गर्वती हों, और ऐसा होता है, कि पेट मुसे चोट न लग पाए, जिससे क्या है, कि अगर चोट लग जाएगी, तो आप समाल नहीं पाएंगे, तो ऐसे हो जाता है, तब जो है, इसको हमने बोला कि, आप जो इसे घी खीर पिला दे जिये, तो उन्होंने जवाब दिया, कि डॉक्टर साहब जो आये थे, वो भी बोले कि इसे घीर पिला दिये, तो इसे डेड़ से दो सो गराम, डेड़ सो से लेकर दो सो गराम, लगवग घीर पिला दिये हैं, और हमने उनसे यह भी कहा, कि इसकी जैसे ही, अभी आज की ही, आज ही हमने बात किया, और हमने भी बताए, कि जैसे ही इसका इस्थिती होती है, आप जो है जरूर बताना, कि इसे अराम हुआ है, कि ने हुआ है, घी देने से, क्या ये रुख गई है, यानि जो बच्चा फेकने के कगार पर आ गई थी, तो क्या ये फेकी, या नहीं फेकी, लेकिन होता है, क्या किसानवाईयों जैसे कि, अगर खून आ जाता है, तब थोड़े चान से कम हो जाते हैं, कि, बच्चा सेफ रहे, देखिए देशी उपाय है, घी तासीर काफी ठंड़ा है, हो सकता है कि, बच्चा सही सलामत रुक जाए, लेकिन इसका जो है वीडियों हम जल्द ही बनाऊंगा, जब भी उसका वीडियों आएगा, इतना बात जरूर ध्यान रखना, उसका वीडियों को भी आपको देखने को मिलेगा, इस वीडियों को लास्ट में लगाओंगा, अगर वीडियों बनाऊंगा, जरूर जो है पार्ट हम बनाऊंगा, अब भी कॉमेंट कर सकते हैं, कि उस भहेंच को क्या हुआ, इसमें इसको बच्चा फ्हेंक दिया या नहीं फ्हेंका इसकी आपको अपडेट हम जरूर देंगे तो इस पर आपकी अफरत करिया है निश्यों कमेंडर सरूर करें इसे लाइक करें सेर करें और फोलो करें तो धन्माद